राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Nitin DeoL में। किसान भाइयों, आज हम लेकर के आए हैं Soyabean की एक बहुत ही नई और शानदार वैरायटी। इस वैरायटी के बारे में लगभग लगभग मैं समझता हूं काफ़ी हद तक बहुत सारे किसान भाइयों को पता होगा। यूट्यूब पर इससे संबंधित और भी बहुत सारी वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगी, लेकिन जो जानकारी किसान भाइयों आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, ये जानकारी अभी तक आपको किसी ने भी नहीं दी होगी। तो Soyabean की ये कैसी वैरायटी है जिसकी जो पैदावार है हमें नॉर्मली वैरायटी के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा मिल सकती है, इसकी बुआई हमें किस समय पर करनी है, कौन-कौन से राज्यों में आप इसकी बुआई कर सकते हैं, फलियां इसकी कैसी आती हैं, रोग इसके अंदर कैसे लगते हैं, पकने की अवधि क्या है, दाना किस तरीके का है, पैदावार कैसी है, सिंचाई कितनी करनी पड़ेगी और स्प्रे हमें कितने करने पड़ेंगे, सब कुछ किसान भाइयों डिटेल से मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को किसान भाइयों आप ध्यान से देखें जिससे कि आपको एक सही और अच्छी जानकारी किसान भाइयों मिल सके। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसकी जो बुआई का बिल्कुल सही और सटीक समय किसान भाइयों रहता है वो रहता है किसान भाइयों 10 जून के आसपास आपको इसकी बुआई कर देनी चाहिए। 10 जून से लेकर के 15 जून 20 जून तक यदि आप इसकी बुआई करेंगे तो बहुत ही बेहतर परिणाम ये आपको निकाल करके देगी। बात कर लेते हैं इसकी फलियों की। जो इसकी जो फलियां आती हैं किसान भाई, बहुत ही अच्छी तरीके से पूरे पौधे के ऊपर इसकी फलियां आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन इसमें खास बात यह है कि बिल्कुल तने तक इसकी फलियां नहीं पहुंचती, क्योंकि तने तक यदि फलियां पहुंचती हैं तो किसान भाई सारी फलियों को नहीं तोड़ पाते और किसान भाइयों को थोड़ा सा नुकसान वहां पर देखने को मिल जाता है। तो इसकी जो फलियां आती हैं वो तने से लगभग 15 सेंटीमीटर ऊपर तक ही आती हैं, जिससे किसान भाई अच्छी तरीके से इसकी तुड़ाई कर लेते हैं। अब बात करते हैं किसान भाइयों इसकी पकने की अवधि की। तो ये जो हमारी वैरायटी है ये मात्र 90 दिन के अंदर किसान भाइयों पक करके तैयार हो जाती है। बात करते हैं रोगों की कि इसके अंदर कौन-कौन से रोग लगते हैं या कौन-कौन से रोगों के प्रति ये काफ़ी ज़्यादा सहनशील है। तो किसान भाई चारकोल जो हमारी बीमारी होती है ये बीमारी बिल्कुल भी आपको इसके अंदर देखने को नहीं मिलेगी, या फिर मिलेगी तो बहुत नामात्र ही ये बीमारी इसके अंदर आ पाती है। पीला मोजक के प्रति किसान भाइयों काफ़ी ज़्यादा सहनशील ये वैरायटी है, तो आप एक बार इसका उपयोग करके देख सकते हैं। दाने की बात करें तो इसका जो दाना है मध्यम आकार का, एक चमकदार और बहुत ही अच्छा दाना किसान भाइयों ये किस्म आपको निकाल करके देती है। पैदावार की बात कर लूं तो लगभग आपको इसकी जो पैदावार मिलेगी 12 से लेकर 13 कुंटल प्रति एकड़ तक की जो पैदावार है ये किस्म आपको निकाल करके किसान भाइयों बड़े आसानी के साथ दे सकती है। बात करते हैं सिंचाई की, तो सिंचाई की आवश्यकता इसे पड़ती है, लेकिन सिंचाई से पहले आपको ये ध्यान देना है कि आपके खेत के अंदर जो हमारा खेत है उससे पानी निकालने की व्यवस्था पहले से होनी चाहिए, क्योंकि यदि पानी हमारे खेत के अंदर भरेगा तो इससे किसान भाइयों जड़ गलन की जो समस्या है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल सकती है। तो अपने खेत, जिस भी खेत के अंदर आप जो है Soyabean की इस वैरायटी को लगाना है, पानी निकासी की व्यवस्था वहाँ पर होनी चाहिए। बात कर लेते हैं स्प्रे की कि इस किस्म को कितने स्प्रे की आवश्यकता पड़ती है। तो किसान भाई 2 से लेकर 3 स्प्रे आपको इस किस्म को देने पड़ेंगे, तभी आपको ये बहुत ही शानदार और अच्छा उत्पादन निकाल करके दे सकती है। बात करते हैं कौन-कौन से राज्यों में आप इसकी बुआई कर सकते हैं। तो मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड जैसे राज्य उनमें क्षेत्रों में आप जो है इसकी बुआई करके एक शानदार और अच्छा उत्पादन किसान भाइयों निकाल सकते हैं। इस किस्म के नाम की बात करूं तो ये किस्म आती है एनआरसी 138। एनआरसी 138 बहुत ही बेहतर और अच्छी किस्म किसान भाइयों मानी जा रही है। काफ़ी ज़्यादा किसान भाइयों से बातचीत करने के बाद जब उन किसान भाइयों ने बताया कि ये किस्म हमें काफ़ी अच्छी लगी और इसने किसानों को काफ़ी ज़्यादा मतलब खुश भी किया है, काफ़ी अच्छा उत्पादन भी है, तब किसान भाइयों मैंने ये वीडियो बनाई है। तो आपको ये किस्म कैसी लगती है, आपने क्या इसकी बुआई की थी या नहीं, तो पूरी जानकारी आप भी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।